नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे कृषि बिल पर। कृषि बिल को अध्यादेश के तहत तीन जून को लागू किया गया था। आगे चल के इसको लोकसभा में सत्रह सितंबर को और राज्यसभा में बीस सितंबर को पारित किया गया। अब देख लेते हैं तीनों कानून है क्या। पहला कानून कहता है, किसान अपनी कृषि उपज को मंडी सहित कहीं भी बेच सकता है, जबकि पहले क्या था कि किसान को अपनी फसल मंडी में ही बेचना पड़ता था, इसके अलावा उसके पास कोई विकल्प उपलब्ध नहीं था। दूसरा कानून यह सुविधा देता है कि किसान व्यापारी से रेट एग्रीमेंट पर खेती कर सकता है, जिसे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कहते हैं। पहले कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को परिभाषित नहीं किया गया था। तीसरा कानून कृषि उपज को स्टॉक को लेके है। पहले कृषि उपज के स्टॉक की एक लिमिट होती थी, अब इस कानून के तहत सरकार ने कृषि उपज की लिमिट को हटा दिया है, यानी व्यापारी जितना चाहे उतना कृषि उपज का स्टॉक कर सकता है। कानून पास होते ही किसानों ने धरना प्रदर्शन चालू कर दिया। इसमें खास करके पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश के कुछ क्षेत्रों के किसान कृषि कानून बिल के खिलाफ धरना प्रदर्शन स्टार्ट कर दिए। इसका खासा असर देखने को मिला दिल्ली के बॉर्डर पे, जिसमें सिंघू बॉर्डर, टिकरी बॉर्डर और गाजीपुर बॉर्डर प्रमुख है। इस कानून के लेके को लेकर के सरकार और किसानों के बीच में काफ़ी मतभेद रहा। इन्हीं मतभेदों को दूर करने के लिए भारत सरकार और किसान किसान संगठनों में कई दौर की वार्ता चली, जिसमें से किसी भी वार्ता का कोई हल नहीं निकला है। लगभग दस दौर की वार्ता हो चुकी है। किसान अड़े हैं कि सरकार इस बिल को वापस ले। गवर्नमेंट बोलती है कि हम इसमें संशोधन कर देंगे, ये जो बिल है ये किसानों के हित में है, इसलिए इसको वापस लिया नहीं जा सकता है। अब इन्हीं खींचतान के बीच में 26 जनवरी को किसान संगठनों ने दिल्ली में ट्रैक्टर परेड निकालने की अनुमति सरकार से मांगी। काफ़ी बात विचार के बाद सरकार ने अनुमति दे दी। उसके बाद दिल्ली में जो कुछ भी हुआ उसके वो देख कर के भारत और दुनिया में भारत की जो छवि बनी है वो बहुत दुख दुखदाई है, बहुत निंदनीय है। इसको किसी भी स्तर पे अच्छा नहीं कहा जा सकता है। इसमें किसान संगठनों की बहुत किरकिरी भी हुई। ऐसा होने के बाद आगे चल के अभी भी संगठन, अभी ये धरना प्रदर्शन जारी है। अब देख लेते हैं जो दुनिया में चार प्रमुख कृषि उत्पाद देश हैं उनकी क्या स्थिति है।
चाइना कृषि उत्पाद करने वाला दुनिया का सबसे पहला देश है। इसका मुख्य फसल चावल है। और अमेरिका कृषि उत्पाद का दूसरा बड़ा उत्पादक देश है। अमेरिका में मक्का, गेहूँ कृषि उत्पाद उत्पाद की बड़ी फसल है। इसके बाद नंबर आता ब्राज़ील का। ब्राज़ील में गन्ना, सोयाबीन, मक्का कृषि उत्पाद की प्रमुख फसलें हैं। चौथे नंबर पे भारत आता है। भारत में दाल, गेहूँ, चना, धान का प्रमुखता से उत्पादन होता है। अब देखते हैं एमएसपी मंडियों और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पर किस देश में क्या विकल्प मौजूद है। अमेरिका में एमएसपी लागू नहीं है, जाहिर सी बात अमेरिका शुरू से एमएसपी का विरोध करता रहा है। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, ओपन मार्केट है। चाइना में MSP, contract farming, open market तीनों लागू है। ब्राज़ील में MSP, contract farming, open market तीनों लागू है। अब नया कानून आने के बाद भारत में भी तीनों चीज़ें लागू हो गई हैं। इनको पहचानिए थोड़ा, ये देखिए जस्टिस ट्रूडो हैं, ये कनाडा के प्रधानमंत्री हैं। ये भारत के आंतरिक मामलों में दखल दिए थे, किसान समर्थन को सपोर्ट किए थे। ये बहुत गलत है। किसी भी देश के आंतरिक मामले में किसी इस कद के नेता को इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। अभी मंडियों की स्थिति है, आप मंडी बहुत देखे होंगे। मंडी कई तरह की होती है। गल्ला मंडी है, उसमें कृषि उपज में धान, गेहूं, दाल, तिलहन आदि की बिक्री होती है। फ्रूट की मंडी होती है, सब्जियों की मंडी होती है। पहले किसान अपने उत्पाद को इन्हीं मंडियों के माध्यम से बेचा करता था। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग किसान को अब एक नया अवसर लेके आई है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के तहत जिस समय किसान फसल लगाने जाता है उस समय उस फसल का रेट ज़्यादा होता है, लेकिन जैसे फसल की पैदावार होती है उसका रेट कम हो जाता है। सरकार इस किसान इसी स्थिति में फंसा रहता है कि कौन सी फसल लगाएं, कौन सी फसल ना लगाएं। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में किसान व्यापारी से अपने उपज का रेट उत्पादन के पहले ही फिक्स कर लेता है कि हम इस रेट पे आपको अपनी फसल को बेचेंगे। तो इसमें किसान और व्यापारी दोनों का एक एग्रीमेंट होता है, इसके तहत दोनों लोग बंधे रहते हैं। अगर इसमें से कोई अपना कॉन्ट्रैक्ट तोड़ता है तो एक नियम है, कानून है, उसके तहत दोनों के ऊपर में कार्रवाई की जा सकती है। अब आती है स्टॉक की। सरकार के पास इतने स्टॉक नहीं हैं कि जितने धान, गेहूं और या अन्य फसलें को गवर्नमेंट खरीद रही है किसानों से, मंडियों से, उसको साल भर बचा के रख सके। उसको ना बचा के रख सकने की स्थिति में जो कृषि उपज है वो बारिश में, धूप में ख़राब हो जाती है, भीग जाती है, सड़ जाती है। चाहे वो आलू हो, प्याज हो, धान हो, तिलहन हो, दलहन हो। ये देखिए धान और गेहूं की स्थिति है, सरकार एमएसपी पे किसानों से धान गेहूं खरीद लेती है, उसके पास स्टॉक करने का कोई प्रॉपर जगह नहीं होता है, प्रॉपर एरिया नहीं होती है, खुले में रख देती है, कहीं तिरपाल डाल देगी, कहीं खुले आसमान में रख देगी। आए दिन टीवी पे दिखता रहता है बारिश में धान भीग गया, चावल भीग गया, सड़ गया, बर्बाद हो गया। तो अभी जो कानून आया इसके तहत इन सब चीज़ों से बचा जा सकता है। अब थोड़ा Corona virus की बात कर लेते हैं। Corona virus से जाहिर सी बात है पूरी दुनिया प्रभावित रही है और उससे भारत भी अछूता नहीं रहा है। चूँकि भारत की जिस तरह की आबादी रही है, जिस तरह का पॉपुलेशन रहा है, इस इस कंडीशन में भी जो अपने को लीडिंग कंट्री मानते हैं, खासकर कि यूरोपियन कंट्री, उसमें अमेरिका है, फ्रांस है, जर्मनी है, ब्रिटेन है, इटली है, जिन लोगों की मेडिकल फैसिलिटी बहुत अच्छी होते हुए भी भारत इनसे बहुत बेहतर काम किया है। जहाँ तक कोरोना बीमारी में टेस्टिंग की बात की जाए तो भारत दुनिया में दूसरे नंबर पे है, अमेरिका के बाद सबसे ज़्यादा टेस्टिंग करने वाला देश है। और ये जो लीडिंग कंट्री अपने को समझते हैं, इन लोगों की सबसे बड़ी समस्या ये समझ में आई कि भारत इतना ज़्यादा आबादी वाला देश होते हुए भी कोरोना से जिस तरह से फाइट किया है, जिस तरह से अपने आप को बचाया है और जिस तरह से कृषि कानून बिल लेके आया है, अगर ये कृषि कानून बिल भी सामान्य तौर पे लागू हो गया तो फिर ये हमारे एक बहुत बड़े कॉम्पिटिटर के रूप में उभरेगा। अभी भारत दो वैक्सीन भी अपना बना लिया है, उसमें एक का नाम है कोविशील्ड और दूसरे का नाम है कोवैक्सीन। अब तो भारत में वैक्सीनेशन का काम भी चालू हो गया है। तो ये जो किसान आंदोलन हो रहा है, धरना प्रदर्शन चल रहा है, इसमें कहीं न कहीं इन देशों का भी हाथ है, ऐसा मुझे लगता है। हो सकता मैं गलत हूँ। तो अब ये लीडिंग कंट्रियों का नज़रिया जो है भारत के प्रति बदला है। अब भारत को ये लोग एक कॉम्पिटिटर के रूप में देख रहे हैं। तो अब इस तरह से भारत को कहीं न कहीं अस्थिर करने का काम किया जा रहा है कि भारत जिस तरह से अपने को कोरोना से बचाया है, जिस तरह से कृषि कानून लागू कर रहा है, जिस तरह से भारत चाहे मेडिकल का क्षेत्र हो, चाहे रिसर्च का क्षेत्र हो, चाहे कोई और क्षेत्र हो, सब में बहुत आगे बढ़ के काम कर रहा है। अब जो किसानों के बीच में स्थिति पैदा की गई है उसको थोड़ा सा एक उदाहरण के रूप में देखते हैं। भारत की स्थिति अभी ऐसी हो गई है कि अगर एक गांव में एक गरीब रहता है तो उसको गांव वाले इस तरह से सपोर्ट करते हैं, ये समझ के कि ये बेचारा है, गरीब है, असहाय है, इसके लिए लोग उसकी मदद करते हैं। लेकिन जैसे ही वो आदमी मेहनत से आर्थिक लेवल उसका सुधरने लगता है, थोड़ा आगे बढ़ता है, तो लोग उसको बेचारा ना समझ के कंपटीटर देखने लगते हैं उसके अंदर में। तो आज के डेट में भारत की भी स्थिति सेम ही है। एक दूसरे उदाहरण से देखते हैं कि अगर एक आदमी अपने घर में वाईफाई लगा लिया है तो पड़ोस वाला भी सोचता है कि हम वाईफाई लगाएं, तो जिस घर में वाईफाई होता है वो पड़ोस वाले को फिर उसके उसका नुकसान बताने लगता है, बोलता है कि इससे तो रेडिएशन होता है, इससे बच्चे ख़राब हो जाते हैं, इससे ऐसा होता है, उससे वैसा होता है। तो उन दो भाइयों के बीच में एक झगड़े का काम कराया जाता है ताकि उसके घर में वाईफाई ना लग सके। अब नहीं लगेगी तो हमारा काम तो चलेगा, लेकिन सामने वाले का काम नहीं चल पाएगा, हमारी तरह से अच्छे से नहीं हो पाएगा। तो इसको लेकर के जो अभी किसानों का और भारत की स्थिति है, देश दुनिया की नज़र इसके ऊपर बनी हुई है, जो बाहर की कंट्रियां हैं वो उसी कंडीशन में इसको चला रही हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर हमारा प्रयास आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को like करें, शेयर करें, कमेंट करें और subscribe करें। धन्यवाद।